बॉलीवुड अभिनेत्री और बीजेपी सांसद कंगना रनौत कल जैसे ही chandigarh airport पहुंची, सिक्योरिटी चेकिंग के दौरान सीआईएसएफ एक महिला कर्मी ने उन पर थप्पड़ जड़ दिया, जिसके बाद चर्चाओं का बाजार गर्म हो गया है। देश भर में इस पूरी घटना को लेकर चर्चा चल रही है और इसी बीच महिला सीआईएसएफ कर्मी Kulwinder Kaur को हिरासत में ले लिया गया है। फिलहाल उनके खिलाफ जांच पड़ताल जारी है। एयरपोर्ट की सीसीटीवी फुटेज को खंगाला जा रहा है, लेकिन इसी बीच विनय काजला, जो सीआईएसएफ के शीर्ष अधिकारी हैं, इस पूरे मामले की जांच पड़ताल कर रहे हैं। उनका कहना है कि Kulwinder Kaur ने इस पूरी घटना को लेकर माफी मांगी है। बहरहाल इस पूरी घटना को लेकर Kulwinder Kaur के बैकग्राउंड को खंगाला जा रहा है कि आखिर वो किस परिवार से आती हैं, कैसे परिवार से आती हैं, क्यों उन्होंने इतनी बड़ी घटना को अंजाम दिया, कैसे उन्होंने अभिनेत्री और बीजेपी सांसद पर हाथ उठाया। इस पूरे मामले की बहुत सघनता से जांच चल रही है। सीआईएसएफ की शीर्ष अधिकारी विनय काजला ने कहा है कि उन्होंने खुद कंगना रनौत से जाकर दिल्ली में मुलाकात की है और अगर कुलजीत कौर की बात करें तो उनकी तरफ से माफी मांगी जा चुकी है। उनके खिलाफ औपचारिक रूप से इस पूरे मामले को दर्ज भी कर लिया गया है, लेकिन अभी उन्हें गिरफ्तार नहीं किया गया है, हिरासत में नहीं लिया गया है। जमानती वारंट उनके खिलाफ लगाए गए हैं। उनके पति भी सीआईएसएफ में ही हैं, डॉग स्क्वाड की टीम में शामिल हैं। भावनात्मक रूप से आकर उन्होंने इस पूरी घटना को अंजाम दिया, जिसके बाद पूरे देश भर में सनसनी फैल गई है। आपको बता दें कि इस पूरे मामले को लेकर जांच पड़ताल तो सघनता से की ही जा रही है। बताया ये भी जा रहा है कि एयरपोर्ट पर जहां उनकी तैनाती फिक्सिंग जोन में की गई थी, लेकिन उन्हें कंगना रनौत की सूचना जैसे ही मिली वो वहां पहुंच गई जहां कंगना रनौत मौजूद थी और उसके बाद भावनात्मक तौर पर आकर पूरी घटना को अंजाम दिया, जिसके बाद से ये पूरी घटना चर्चा का विषय तो है ही, साथ ही साथ जांच का विषय भी बना हुआ है। उन्हें जैसे ही सूचना मिली कि कंगना रनौत chandigarh airport पहुंच रही हैं, वो सिक्योरिटी चेकिंग तक पहुंचती हैं और वहां पर इस पूरी घटना को अंजाम दे देती है। फिलहाल उनके फैमिली बैकग्राउंड के साथ साथ जमानती वारंट के तहत उन्हें हिरासत में लिया गया है। आगे की जांच पड़ताल भी लगातार जारी है, लेकिन बहरहाल बड़ी खबर यह है कि Kulwinder Kaur ने कंगना रनौत से माफी मांगी है।